सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों, आज का जो हमारा चैप्टर है वो है कार्बन तथा उसके यौगिक। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कार्बन होता क्या है और उसके बाद में इसको हम विस्तार से पढ़ेंगे। दोस्तों, कार्बन शब्द का जो नाम पड़ा वो लैटिन शब्द कार्बो से पड़ा। दोस्तों, इसका मतलब है कोयला। और अगर हम बात करें तो भूपर्पटी में खनिजों के रूप में केवल जीरो दशमलव जीरो दो परसेंट ही कार्बन उपस्थित होते हैं। और अगर वायुमंडल की बात करें तो ये वायुमंडल में जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड गैस के रूप में उपस्थित होता है। अब दोस्तों, अगर हम यहाँ पर उदाहरण की बात करें तो ईंधन, लकड़ी, कोयला, एलपीजी, कपड़े आदि कार्बन से बने होते हैं। तो दोस्तों, ये हो गया कार्बन का इंट्रोडक्शन। अब हम बात करेंगे जो हमारे चैप्टर का पहला पॉइंट है वो है कार्बन में सहसंयोजी आबंध। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि सहसंयोजी आबंध होता क्या है और उसके बाद में इसको उदाहरण की सहायता से समझेंगे। दोस्तों, वह बंध जो समान परमाणुओं या फिर भिन्न परमाणुओं के मध्य इलेक्ट्रॉन युग्म के साझे से बनते हैं, सहसंयोजक बंध कहलाते हैं। अब दोस्तों, इसको हम उदाहरण से समझते हैं जिससे ये हमें पूर्ण रूप से समझ में आ सके। दोस्तों, हमें पता है कि कार्बन का जो परमाणु क्रमांक होता है वो होता है छः। अब दोस्तों, इसका अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो ये टूटेगा दो और चार में। अब दोस्तों, इसके जो अंतिम कक्ष में इलेक्ट्रॉन है वो है चार, और जबकि यहाँ पर होना चाहिए आठ इलेक्ट्रॉन, तब इसके कोष जो है वो कंप्लीट होंगे। तो दोस्तों, ये अपना अष्टक कंप्लीट करने के लिए या तो यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर ले या फिर चार इलेक्ट्रॉन को त्याग दे। अगर ये चार इलेक्ट्रॉन को त्याग देता है तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन बचेंगे और इसका पहला कोष कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है कि के एल एम एन इस प्रकार से कोष होते हैं और के में दो इलेक्ट्रॉन, एल में आठ इलेक्ट्रॉन, यम में आठ इलेक्ट्रॉन इस प्रकार से भरे जाते हैं। तो यहाँ पर अगर चार इलेक्ट्रॉन ये त्याग देगा तो यहाँ पर केवल दो इलेक्ट्रॉन बचेंगे, अर्थात के कोष कंप्लीट हो जाएगा। और अगर यहीं पर ये चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेता है तो ये जो यल वाला कोष है इसमें आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे और इसका जो अष्टक है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर क्या है कि ये ना तो चार इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर पाएगा आसानी से और ना ही चार इलेक्ट्रॉन को त्याग पाएगा आसानी से।
अब हम जानते हैं कि क्यों नहीं ये ग्रहण कर पाएगा चार इलेक्ट्रॉन को और क्यों नहीं ये त्याग पाएगा चार इलेक्ट्रॉन को, इसके बारे में। अब दोस्तों इस बात को समझने के लिए हम यहाँ पर एक परमाणु की संरचना कर रहे हैं और उसके बाद में हमें पता है कि जो कार्बन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो छः है और जब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किया गया है तो के में दो इलेक्ट्रॉन और यल में चार इलेक्ट्रॉन है। तो पहले कोष में हम यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन कर दे रहे हैं और दूसरे कोष में चार इलेक्ट्रॉन कर रहे हैं। अब दोस्तों हमें पता है कि जब छः इलेक्ट्रॉन है कार्बन में तो जो इसका नाभिक होगा इसमें प्रोटॉनों की संख्या छः होगी। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि जब कार्बन इलेक्ट्रॉन को त्यागना चाहेगा, जब यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन को त्यागना चाहेगा तो इसको बहुत ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होगी, इसलिए यहाँ पर इसको बहुत ही ज़्यादा असुविधा होगी इलेक्ट्रॉन त्यागने में। तो इस प्रकार से ये त्याग नहीं पाएगा। और उसके बाद में ग्रहण करने की अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पर छः प्रोटॉन है नाभिक में और जब हम चार इलेक्ट्रॉन बाहर से ग्रहण कर लेंगे तो यहाँ पर कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो हो जाएगी वो हो जाएगी दस। तो दोस्तों दस इलेक्ट्रॉन और छः प्रोटॉन ये यहाँ पर मुमकिन नहीं हो पाएगा, यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा, इसलिए ये चार इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने में भी असमर्थ हो जाएगा। तो दोस्तों ये यहाँ पर ये प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। अब दोस्तों इसको सुलझाने के लिए कार्बन क्या करेगा, किसी अन्य तत्व से इलेक्ट्रॉनों का साझा कर लेगा। अब दोस्तों यहाँ पर साझा करने का मतलब क्या हुआ कि कोई दो व्यक्ति है और उनके बीच में एक वस्तु है, अब उस वस्तु का यूज दोनों बराबर बराबर करें तो वो साझे का वस्तु हो जाता है। ठीक इसी प्रकार ये कार्बन साझा करेगा इलेक्ट्रॉन का। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर उदाहरण की बात करें तो यहाँ पर हम कार्बन लिख लेते हैं और इसके पास छः इलेक्ट्रॉन है। अब छः इलेक्ट्रॉन में इसको चार इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है तो हम चारों तरफ से हाइड्रोजन हाइड्रोजन लिख लेते हैं और उसके बाद में हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है तो ये क्या करेगा, ये एक इलेक्ट्रॉन इस प्रकार से इस हाइड्रोजन से साझा कर लेगा। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन इसके पास आ जाएगा कार्बन, अर्थात इसका ले सकता है, और जो हाइड्रोजन है वो इस कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो उसके पास दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और पहला कोष के इसका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार से दूसरे वाले हाइड्रोजन से ये एक इलेक्ट्रॉन का साझा करेगा तो यहाँ पर क्या होगा कि जो हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रॉन है वो दो हो जाएगा साझा करने पर, अर्थात ये दो का यूज कर सकेगा। तो यहाँ पर भी इसका जो कोष है वो कंप्लीट हो जाएगा और कार्बन को एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से मिल जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन हो गया। ठीक इसी प्रकार तीसरे वाले हाइड्रोजन से ये एक इलेक्ट्रॉन जब साझा करेगा तो हाइड्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, अर्थात हाइड्रोजन दो इलेक्ट्रॉनों का यूज कर सकता है। तो यहाँ पर इसका के वाला जो कोष है हाइड्रोजन का वो कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि के में दो इलेक्ट्रॉन भरा जाता है तो दो इलेक्ट्रॉन इसके पास हो जाएगा। और उसके बाद में कार्बन जो है यहाँ से भी एक इलेक्ट्रॉन पा जाएगा। ठीक इसी प्रकार चौथा वाला भी जो हाइड्रोजन है इससे एक इलेक्ट्रॉन का साझा ये कार्बन कर लेगा, तो यहाँ पर इसका चौथा वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो भी मिल जाएगा। तो चार इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को मिल जाएंगे। और उसके बाद में हाइड्रोजन जो चौथा वाला है इसको भी एक इलेक्ट्रॉन का साझा मिल जाएगा। तो इस प्रकार से दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे और ये जो हाइड्रोजन का है इसका भी कक्षक कंप्लीट हो जाएगा और ये जो कार्बन है इसका भी कक्षक कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों यही क्रिया कहलाती है सहसंयोजी आबंध। तो दोस्तों ये हो गया सहसंयोजी आबंध। अब हम बात करेंगे सहसंयोजक बंधन के कुछ उदाहरण। तो दोस्तों पहला उदाहरण है हाइड्रोजन H2 अणु का निर्माण। अब दोस्तों हाइड्रोजन की परमाणु संख्या जो होती है वो होती है एक, और अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो एक इलेक्ट्रॉन के वाले कक्षक में भर जाएगा और हमें चाहिए कितना, दो इलेक्ट्रॉन। तो दोस्तों यहाँ पर H2 का अणु निर्माण है, तो यहाँ पर H जो होंगे वो दो होंगे और यहाँ पर जो H पहला वाला है उसके पास एक इलेक्ट्रॉन और जो दूसरा वाला H है अर्थात हाइड्रोजन है इसके पास एक इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर ये पहला वाला H और दूसरे वाला H अर्थात दोनों हाइड्रोजन ये अपने अपने इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेंगे। यहाँ पर ये वाला हाइड्रोजन इस वाले हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन साझा कर लेगा और ये वाला हाइड्रोजन इस वाले हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन साझा कर लेगा। तो इस प्रकार से जब ये साझा कर लेगा तो इन ये जो दोनों हाइड्रोजन हैं इनके पास दो दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, क्योंकि ये इस जो दूसरे वाले हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन है इसका साझा जब ये कर लेगा तो ये दोनों का यूज कर पाएगा। तो इस प्रकार से दोनों के जो कोष हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे, अर्थात दोनों जब दो दो इलेक्ट्रॉन का यूज कर पाएंगे तो इनका जो के वाला कोष है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो ये यहाँ पर H2 का अणु जो है वो निर्माण हो जाएगा। तो दोस्तों ये हो गया हाइड्रोजन H2 अणु का निर्माण। अब हम बात करेंगे क्लोरीन अणु Cl2 का निर्माण। अब दोस्तों हमें पता है कि क्लोरीन का जो परमाणु क्रमांक होता है वो होता है सत्रह। अब अगर हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो ये टूटेगा दो, आठ और सात में। तो यहाँ पर के एल यम, यम वाला जो कोष है वो कंप्लीट नहीं है, वहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन की यहाँ पर आवश्यकता है। तो दोस्तों यहाँ पर सी एल टू है, तो सी एल टू होने के कारण यहाँ पर क्या है कि एक सी एल इस तरफ अगर हम कर दें और एक सी एल इस तरफ कर दें, अब इसमें जो इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो है, जो अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या जो यहाँ पर है वो है सात। तो यहाँ पर सात इलेक्ट्रॉन यहाँ पर इस प्रकार से कर दिए और इस वाले सी एल पर भी सात इलेक्ट्रॉन कुछ इस प्रकार से कर दिए। अब दोस्तों यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन का ये इससे साझा कर लेगा और एक इलेक्ट्रॉन का ये इससे साझा कर लेगा और दोनों एक दूसरे से एक एक इलेक्ट्रॉन का जब साझा कर लेंगे तो पहले वाले क्लोरीन का जो कक्षक है वो कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ तो एक इलेक्ट्रॉन का यूज वो कर पाएगा। तो यहाँ पर अंतिम कोष में ये आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार दूसरे वाला जो क्लोरीन है इसका भी अष्टक कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो सी एल टू का निर्माण है अणु वो कंप्लीट हो जाएगा। अब दोस्तों हम बात करेंगे ऑक्सीजन ओ टू अणु के निर्माण के बारे में।
अब दोस्तों हमें पता है कि ऑक्सीजन का जो परमाणु क्रमांक होता है वो होता है आठ। अब इसका अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो ये टूटेगा दो और छः में। अब यहाँ पर जो अंतिम कोष में इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो है यहाँ पर छः और इसको होना चाहिए आठ, अर्थात यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन की यहाँ पर इसको आवश्यकता है। तो यहाँ पर O2 का निर्माण करना है तो यहाँ पर O एक इधर हो जाएगा और ऑक्सीजन ये इधर हो जाएगा। तो दो ऑक्सीजन इस प्रकार से हो जाएंगे, इसके अंतिम कक्ष में छः इलेक्ट्रॉन, इसके अंतिम कक्ष में छः इलेक्ट्रॉन। अब दोस्तों इस ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है और इस ऑक्सीजन को भी दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है। तो यहाँ पर क्या करेगा, ये दो इलेक्ट्रॉन का साझा करेगा इस वाले ऑक्सीजन से, और ये दूसरा वाला जो ऑक्सीजन है ये इस वाले ऑक्सीजन से दो इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेगा। तो इस प्रकार से ये दोनों जब दो दो इलेक्ट्रॉनों का साझा कर लेंगे तो दोनों के पास जो अंतिम कक्ष में इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो आठ आठ कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है साझा करने वाली, यहाँ पर दो दो है, यानी कि यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉनों का साझा किया गया है। तो यहाँ पर जो बांड बीच में लग जाएगा वो लग जाएगा दो। तो दोस्तों ये हो गया O2 अणु में सहसंयोजक बंध। अब हम बात करेंगे नाइट्रोजन N2 अणु के निर्माण के बारे में। अब दोस्तों हमें जो पता है कि नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक जो होता है वो होता है सात। अब इसका अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो ये हो जाएगा दो पाँच। अब इसके जो अंतिम कक्ष में इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो है पाँच, यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है और यहाँ पर N2 अणु का निर्माण करना है। तो दो नाइट्रोजन होंगे, तो यहाँ पर एक नाइट्रोजन इस तरफ कर दें और एक नाइट्रोजन इस तरफ कर दें, तो यहाँ पर जब ये साझा होगा तो क्या करेगा, इसके पास जो बाहर वाले कक्ष में इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो पाँच है, तो यहाँ पर पाँच इलेक्ट्रॉन कुछ इस प्रकार से लिख देते हैं और यहाँ पर इसको दर्शा देते हैं। और जब ये वाला नाइट्रोजन जो है ये इस वाले नाइट्रोजन से तीन इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेगा तो इसका अष्टक कंप्लीट हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार ये दूसरा वाला नाइट्रोजन इस वाले नाइट्रोजन से तीन इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेगा तो इसका अष्टक भी कंप्लीट हो जाएगा। तो ये क्या करेंगे, तीन तीन इलेक्ट्रॉनों का साझा कर लेंगे और इनका अष्टक कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉनों का साझा किए हैं, तो यहाँ पर बीच में जो बांड हम लगाएंगे वो लगाएंगे एन के, एन एन के बीच में जो बांड लगेगा वो तीन बांड लगेगा। तो दोस्तों ये हो गया एन टू अणु में सहसंयोजक बंधन। अब हम बात करेंगे मीथेन सी एच फोर अणु का निर्माण। दोस्तों सबसे पहले तो हमें पता है कि जो मीथेन का सूत्र होता है वो होता है सी एच फोर। यहाँ पर कार्बन है एक, और जो हाइड्रोजन है वो है चार। अब हमें पता है कि कार्बन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या छः होती है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अगर कर दें तो यहाँ पर ये दो और चार में टूटेगा, अर्थात इसके अंतिम कक्ष में चार इलेक्ट्रॉन बचेंगे और इसको चार इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है अपना कक्षक कंप्लीट करने के लिए। और यहाँ पर जो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन में जो परमाणु क्रमांक इसका होता है वो होता है एक, तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा उसमें केवल एक आएगा और इसको अपना कक्षक कंप्लीट करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पर अगर हम लिखना चाहें तो कार्बन को बीच में लिखेंगे और इसमें जो अंतिम कक्षक में इलेक्ट्रॉन है वो चार है, तो चार इलेक्ट्रॉन को कुछ इस प्रकार से लिख देंगे। अब यहाँ पर क्या है कि जो हाइड्रोजन है इसके चारों तरफ हम लिख लेंगे और क्या करेंगे, ये जो कार्बन है ये इस हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेगा। तो यहाँ पर हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रॉन है वो दो हो जाएगा, क्योंकि साझा करने पर ये दो इलेक्ट्रॉन का यूज कर पाएगा, इसका अष्टक कंप्लीट। इस प्रकार से ये चारों हाइड्रोजन एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेंगे तो यहाँ पर इस पहले वाले हाइड्रोजन का भी अष्टक कंप्लीट हो जाएगा, दूसरे वाले का, तीसरे वाले का, चौथे वाले का, सबका अष्टक कंप्लीट हो जाएगा। और जो ये कार्बन है ये एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा जब इस हाइड्रोजन से करेगा, चारों हाइड्रोजन से, तो चार इलेक्ट्रॉन इसको भी मिल जाएंगे, तो इसको चार इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता थी, तो इसका अष्टक भी कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से जब इसका अष्टक कंप्लीट हो जाएगा तो ये यहाँ पर जो है मीथेन बना लेगा। तो दोस्तों ये हो गया मीथेन सी एच फोर अणु का निर्माण। तो दोस्तों ये अब हम बात करेंगे इसके बाद में अगला पॉइंट है अमोनिया एन एच थ्री तथा जल एच टू ओ अणु का निर्माण। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो जो अमोनिया होता है इसका सूत्र जो होता है वो होता है एन एच थ्री। यहाँ पर नाइट्रोजन एक है और यहाँ पर जो हाइड्रोजन है वो तीन परमाणु है इसके। तो नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक जो होता है वो होता है सात और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो ये विन्यास होगा दो और पाँच में टूटेगा। तो यहाँ पर जो अंतिम कक्ष में इलेक्ट्रॉन होंगे वो पाँच होंगे, इसको तीन इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है अपना अष्टक कंप्लीट करने के लिए। और दोस्तों यहीं पर हाइड्रोजन तीन है तो हाइड्रोजन को क्या है कि हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी एक होगा, इसको एक इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है। तो यहाँ पर जो नाइट्रोजन है नाइट्रोजन को बीच में लिखेंगे, इसके बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन है, पाँच इलेक्ट्रॉन यहाँ पर दर्शा देंगे। हाइड्रोजन के को तीनों तरफ से इस प्रकार से लिख लेंगे और एक एक इलेक्ट्रॉन का यहाँ पर साझा करवा देंगे तो हाइड्रोजन का दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, यहाँ पर दूसरे वाले हाइड्रोजन का दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, तीसरे वाले हाइड्रोजन का दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और इसका अष्टक कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर नाइट्रोजन भी एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेगा इन हाइड्रोजनों से, तो यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन इसको भी मिल जाएगा, तो यहाँ पर इसका अष्टक आठ हो जाएगा, अर्थात यहाँ पर अष्टक कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से अमोनिया एन एच थ्री अणु का निर्माण हो जाएगा।
अब हम बात करते हैं जल H2O के निर्माण के बारे में। दोस्तों सबसे पहली बात तो जो जल का सूत्र होता है वो होता है H2O। अब दोस्तों H यहाँ पर दो अर्थात इसका दो परमाणु है और ऑक्सीजन एक है। ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक जो होता है वो होता है आठ और इसका अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो इसका विन्यासित ये होगा दो और छः में। इसके जो बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉन है वो है छः, इसको दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है और यहाँ पर हाइड्रोजन दो है, इसका परमाणु क्रमांक जो है वो एक होता है, तो हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वो होगा एक, इसको एक इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होगी। तो दोस्तों ऑक्सीजन को अगर हम बीच में लिख लें और इस प्रकार से हाइड्रोजन को इस तरफ और इस हाइड्रोजन को इस तरफ, तो इस प्रकार से ये यहाँ पर छः इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन में है, यहाँ पर दर्शा दें, और यहाँ पर हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन और इस हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन, तो ये हाइड्रोजन इस ऑक्सीजन से एक इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेगा, इसका कक्षक कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। और उसके बाद में इधर वाले हाइड्रोजन का जो एक इलेक्ट्रॉन जब इधर साझा कर लेगा तो इसका कक्षक भी कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि इसका जो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा वो दो हो जाएगा और पहले के वाले कोष में दो ही इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। और उसके बाद में ऑक्सीजन इन दोनों वाले दोनों से एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा कर लेगा तो इसका जो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा वो हो जाएगा आठ और इसका कक्षक भी कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से जल H2O के अणु का निर्माण हो सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, जिससे आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।